नमस्कार साथियों, CBVikal ITI guru में आप सभी का स्वागत है। Haryana iTi की फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी हो चुकी है। तो अगर आपने iTi का फॉर्म भरा था तो फर्स्ट लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं। नाम चेक करने के लिए आपको इसी ऑफिशियल साइट पर आना होगा। आपको यहाँ पे नीचे आना होगा। नीचे दिखाई देगा जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं first merit list is live now. First merit list जो है आपकी लाइव हो चुकी है, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पे दिया है स्टूडेंट लॉगिन, आपको यहाँ पे करना है क्लिक। जैसे इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने जो है एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ पे दिखाई देगा आपका लॉगिन आईडी, जिसमें आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा। आप अपने मोबाइल नंबर से या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर से भी कर सकते हैं। यहाँ से पासवर्ड एंटर करेंगे, जो पासवर्ड आपने फॉर्म में भरने में बनाया था वो पासवर्ड। इसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा दिया है वो कैप्चा भी यहाँ पे डाल के जो है अपना जो है मेरिट लिस्ट चेक कर सकते हैं। अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं या फिर जो है रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए हैं तो यहाँ से जो है प्राप्त कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन के भी फॉरगेट दिया गया है और पासवर्ड के लिए भी फॉरगेट दिया गया है। तो अगर भूल गया है तो आप जो है यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। आपको बता दें कि फर्स्ट लिस्ट के लिए क्या क्या नियम हैं वो भी जान लीजिए। फर्स्ट लिस्ट में जिनका नाम आया है उनका जो है एडमिशन कैसे होगा उसी प्रोसेस को यहाँ पे आपको बता देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑनलाइन काउंसलिंग दाखिला प्रक्रिया दिया गया है। जिनका फर्स्ट लिस्ट में नाम आएगा उनको जो है मोबाइल नंबर पे या फिर ईमेल आईडी पे उनको जो है मैसेज जाएगा कि आपका फर्स्ट लिस्ट में नाम आ गया है। जिनका नाम नहीं आएगा उनको अगली लिस्ट के लिए वेट करना होगा। अब यहाँ पे अगर जिनका नाम आता है उनको आगे क्या क्या करना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स लगाया था, चाहे आप 8 के लगाए हों, चाहे 10वीं के लगाए हों, चाहे 12वीं के लगाए हों, जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स लगाया था वो डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल और उसकी फ़ोटोकॉपी आपको उस कॉलेज संस्थान में लेकर जाना होगा। अब यहाँ पे आगे देखिए कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे जानकारी दी गई है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। प्रथम दाखिला चरण में किसी भी संस्थान व्यवसाय में सीटों के आवंटन की प्रक्रिया प्रारंभ के लिए मेरिट सूची की क्रम अनुसार प्रार्थियों को सीट आवंटित की जाएगी। प्रत्येक प्रार्थी के लिए उसके द्वारा अंकित प्रथम वरीयता व्यवसाय संस्थान की परीक्षण किया जाएगा। मतलब ये कहा गया कि जैसे आपने फॉर्म भरा था, फॉर्म में आपने जो कॉलेज आपने भरा था और जो आपने ट्रेड भर रखा था उसको पहले वरीयता दी जाएगी, आपका नाम उसी में पहले आएगा। जैसे मान लीजिए आपने दो ट्रेड भर रखा है, पहले पे मान लेते हैं फिटर है, ठीक है, और दूसरे मान लेते हैं कि आपने जो है इलेक्ट्रीशियन भर रखा है। तो यहाँ पे क्या होगा कि पहले नंबर पे ये है फिटर है तो पहले वरीयता फिटर को दी जाएगी, फिर इसके बाद दूसरे नंबर पे जो रहेगा उसको वरीयता दिया जाएगा। फिर इसके बाद अगर मान लो तीसरा आपने भर रखा है तो तीसरे वरीयता दिया जाएगी। मतलब कि पहले नंबर से आपको नंबर आए जैसे आपको दिया जाएगा। यहाँ पे दिया गया है कि आरक्षण में संबंधित जो भी आपका मिलता है वो आरक्षण भी आपको दिया जाएगा, उसके आधार पे आपकी मेरिट तैयार किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए दिया गया है तत्पश्चात योग्यता में अगली वरीयता क्रम में प्रार्थी के लिए प्रक्रिया दोहराई जाएगी। मतलब ये है कि जो है आपकी जो वरीयता क्रम है, जैसे मान लीजिए कोई आपको छूट मिलती है, आरक्षण मिलता है, उसके आधार पे जो है आपका सीट आवंटन किया जाए। जैसे मान लीजिए किसी का हाई स्कूल में 80% है, इसके बाद जो है वो SC category में है, जो भी उसको आरक्षण मिलता है वो आरक्षण मिल जोड़कर इसमें फिर उसकी मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे जो भी दिया जानकारी मिलेगी आप देख सकते हैं। प्रार्थियों द्वारा आवेदन पत्र भरे गए व्यवसाय संस्थानों के विकल्प में अनुसार की गई सीट आवंटन की प्रक्रिया पड़ाव में दाखिला वेबसाइट पर प्रदर्शित किया जाएगा और इसके बाद जो है आपको SMS के द्वारा भी सूचित किया जाएगा। तो आपको यहाँ पे SMS के द्वारा सूचित किया जाएगा। जो अभी आपने ईमेल ID दिया है, जो मोबाइल नंबर दिया है, उस पर जो आपको सूचना मिल जाएगी। जिनका नाम पहली लिस्ट में नहीं आएगा उनको दूसरे लिस्ट के लिए वेट करना होगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए दूसरे लिस्ट के दिया गया है। इसके बाद तीसरी लिस्ट भी यहाँ पे जारी होगी, तो तीसरी लिस्ट के भी वेट करना है अगर जिनका दूसरे में नहीं आता है। अगर इसके बाद जिनका तीसरे में नहीं आता तो आपको चौथी लिस्ट के लिए वेट करना होगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए चौथी लिस्ट दिया गया है और इसके बाद जो है दाखिला के महत्वपूर्ण जो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि 100% सीटें हरियाणा के मूल निवासी युवक युवती भरी जानी है। यद्यपि तीसरी दाखिला जो है काउंसलिंग बाद अन्य राज्यों के निवासी आवेदनकर्ता जो है चतुर्थ दाखिला के लिए कर सकते हैं। मतलब ये है कि जैसे मान लो कोई पंजाब का है, ठीक है, और हरियाणा से ITI करना चाहता है तो उसके जो है तीसरी दाखिला जो तीसरा होगा मेरिट लिस्ट जारी होगा उसमें जो है अन्य राज्यों को अलाउ किया जाएगा और मतलब कि तीसरे में अलाउ किया जाएगा, लेकिन उनका लिस्ट जो आएगा वो चौथे में आएगा। तो मतलब ये है कि चौथी लिस्ट के लिए उनको वेट करना होगा। दोस्तों ये था आपका किस प्रकार से आपको एडमिशन मिलेगा और सारे डॉक्यूमेंट्स बनवा लीजिए। सारे डॉक्यूमेंट्स आप जो आपने अप्लाई किया था वो सब डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल उसकी फ़ोटो कॉपी आपको लेकर जानी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.